मैं आज बात करने वाला हूँ कि लक्ष्यहीन व्यक्ति में और लक्ष्य बना के जो काम करता है उसमें क्या अंतर है। दो व्यक्ति के कहानी के माध्यम से आप लोगों के बीच में मैं बताऊंगा। हेलो दोस्तों, मैं Ashnarayan Yadav आप सभी लोगों को तहे दिल से नमस्कार करते हैं और स्वागत करते हैं फिर से एक और न्यू वीडियो में। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूं कि लक्ष्यहीन व्यक्ति में और लक्ष्य बना के जो काम करता है उसमें क्या अंतर है। दो व्यक्ति के कहानी के माध्यम से आप लोगों के बीच में मैं बताऊंगा। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एक व्यक्ति ऐसा है कि उसने लगभग तीस साल से फेरी कर रहा है और अभी भी फेरी कर रहा है, तो जहाँ से वो फेरी किया था वहीं पे कर रहा है, साइकिल से ही कर रहा है। अभी तक तीस साल हो गया फेरी स्टार्ट किया हुआ। और वो भी उसके पास जो माल है वो दस से पंद्रह हज़ार का है और वो भी माल जो है ना ब्याज पर यानी कि उधारी में ही ला करके फेरी कर रहा है। और दूसरा व्यक्ति ऐसा व्यक्ति है जो पाँच साल से ही फेरी कर रहा है और उससे पहले वो काम के लिए इधर उधर भटकता था और काम उनको मिल नहीं रहा था, लेकिन जीरो रुपये से स्टार्ट किया, किसी से ब्याज पर रुपया भी नहीं लिया, उधारी में माल ला करके फेरी किया। जैसे कि वो इस तरह से मान सकते हैं कि दूसरे से माल ले करके बेच करके ऐसे कमीशन पर काम किया, ऐसे करते करते अपना माल ला करके फेरी करने लगा। फेरी करते करते दोस्तों अभी के समय में उन्होंने दुकान भी कर लिया है, फेरी भी कर रहा है, एक स्टाफ भी रखा है। तो ये सब दोस्तों कैसे हुआ? तो दोस्तों लक्ष्य के वजह से हुआ। एक है जो लक्ष्यहीन व्यक्ति है, जो बिना लक्ष्य बना के काम करता है, उनका कोई गोल्स ही नहीं है कि उनको क्या करना है लाइफ में। इसकी वजह से उनको तीस साल बीत गया फेरी करते करते, फिर भी साइकिल पे भी है, वो भी ब्याज पर रुपया लेकर के ही माल ला करके फेरी कर रहा है। और दूसरा व्यक्ति है जो लक्ष्य बना के काम कर रहा है, तो वो धीरे धीरे करके फेरी करते करते आ, उसके पास थोड़ा ही पैसा नहीं था फेरी करने, फेरी के लिए माल लाने के लिए, फिर भी उन्होंने दुकान कर लिया। दुकान में लगभग अढ़ाई तीन लाख का माल होगा और उन्होंने एक स्टाफ भी रखा है, फेरी भी कर रहा है और दुकान भी किया हुआ है पाँच साल के अंदर। तो ये दोनों की सोच की बात करें तो दोस्तों सोच में भी काफ़ी डिफरेंट है। आ, जो तीस साल से फेरी कर रहा है दोस्तों वो लगभग पचपन साठ साल का उम्र भी होगा। उनका सोच ऐसा है दोस्तों कि बच्चे पैदा करो, उनको पोसो पालो और उसके अच्छे काम धराओ। जो काम कर रहे हैं वो काम में मत लाओ। जैसे कि मैं फेरी कर रहा हूँ, मैं फेरी में नहीं लाऊंगा बच्चे को, कोई अच्छा काम दिलाऊंगा। तो उनका सोच ये था।
आप ये मान सकते हैं कि सिर्फ पेट चलाने के लिए, ज़रूरी खर्चा चलाने के लिए ही काम कर रहा था, बस उसका कोई गोल्स नहीं था। ये मान सकते हैं दोस्तों कि वो जो है ना, काम से प्यार नहीं करता था, प्रेम नहीं करता था, सिर्फ ज़रूरत पूरा करने के लिए और अपने आ, बच्चे को पालने के लिए काम कर रहा था। लेकिन ऐसा नहीं करना है, जो भी काम कर रहे हैं उस काम से प्यार करना है। और इनका सोच ये भी था कि मैं फेरी कर रहा हूँ तो मैं फेरी कर रहा हूँ ठीक है, लेकिन मेरे बच्चे फेरी न करे, उसको कोई अच्छा काम, नौकरी, जॉब लगाए, इनका सोच ये था। लेकिन यहीं पे दूसरा वाला व्यक्ति था, इनका सोच किस तरह का था ये देखिए। इनका सोच दोस्तों ये था कि दो ही बच्चे रखे, लेकिन दो ही बच्चे पैदा करे, लेकिन उसको अच्छे से पढ़ाओ लिखाओ, अच्छा संस्कार दो। और मैं जो काम कर रहा हूँ, फेरी कर रहा हूँ, इनका सोच भी ऐसा ही था कि मैं फेरी कर रहा हूँ लेकिन मेरे बच्चे फेरी ना करें। लेकिन इनका सोच में कुछ अंतर था। इनका सोच ये था कि मैं फेरी कर रहा हूँ लेकिन मेरे बच्चे फेरी नहीं करेगा, मैं अपने बच्चे के लिए कोई अस्थाई काम, यही काम अस्थाई करके दूंगा। मैं फेरी करते करते मैं दुकान कर लिया हूँ और इस दुकान को ऐसा बना दूंगा कि मेरे बच्चे गांव-गांव न भटके और अस्थायी रूप से बैठ सके। इनका सोच ये था। उन्होंने दोस्तों फेरी से स्टार्ट किया, उससे पहले नौकरी का तैयारी करता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। फेरी करते करते इतना काम से अपना प्यार करने लगा कि नौकरी चाकरी सब भूल गया। नौकरी को इन्होंने जो है ना नौकर की तरह मानने लगा कि कहीं भी जाएंगे, सरकारी नौकरी भी करेंगे तो तनख्वाह तो अच्छा खासा मिलेगा, इज्जत बढ़ेगा, लेकिन रहेंगे तो नौकर ही। इसमें तो पूरा फ्रीडम है, किसी तरह का आ, किसी के अंदर में रहने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपना खुद हूँ, मैं खुद बॉस हूँ, मेरे ऊपर कोई नहीं है। तो ये देख करके इन्होंने कामों से प्यार करने लगा अपने, और अब जो दुकान कर किया हुआ है उसको इस लेवल पर लेकर जा रहा है, जाना चाहता है कि दो चार साल पाँच साल में वो फेरी भी नहीं करेगा। अभी फेरी कर रहा है, दुकान भी किया है, लेकिन चार पाँच साल में ऐसा समय होगा, वो बोल रहा था कि हमको घूमना भी नहीं पड़ेगा और चार पाँच साल के बाद मेरे बच्चे भी दुकान पे बैठ सकेंगे। तो दोस्तों इनका सोच ये था। तो दोस्तों सोच का भी बहुत भारी फर्क पड़ता है। इसलिए दोस्तों अगर आप काम कर रहे हैं तो जो भी काम कर रहे हैं उस कामों से अपना जो भी काम कर रहे हैं उससे प्यार कीजिए, लक्ष्य बना के काम कीजिए, बिना लक्ष्य के काम मत कीजिए, क्योंकि लक्ष्यहीन व्यक्ति कहीं नहीं पहुंचता है, थोड़ा ही दूर में भटकते रहता है। और जो लक्ष्य बना के चलता है वो वहाँ पे थोड़ा मुश्किल से पहुंचता है, थोड़ा लेट लगता है लेकिन वहाँ पहुँच जाता है। क्योंकि आप जब घर से कहीं जा रहे हैं, शहर जा रहे हैं, तो कौन सा शहर जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, आपको पहले पता होता है, तो वहाँ पे आसानी से पहुँच जाते हैं। थोड़ा सा परेशानी होता है लेकिन पहुँच जाते हैं। लेकिन वहीं पर दोस्तों अगर आपको मालूम ही नहीं है कि कहाँ जाना है, क्या करना है, कौन सा शहर जाना है, तो आप वहाँ पहुँच भी नहीं पाएंगे, भटकते रहेंगे। लक्ष्य बना के अगर काम करते हैं तो वहाँ पे थोड़ा लेट से पहुँचते हैं, लेकिन पहुँच जरूर जाएंगे। इसलिए दोस्तों लक्ष्य बना के काम कीजिए और सोच को जो है ना थोड़ा बड़ा कीजिए, बड़ा करके काम कीजिए कि सोचने में पैसा नहीं लगता है दोस्तों, इसलिए सोचने में कंजूसी ना कीजिए। अगर आप नहीं कमा रहे हैं तो आप ये सोच के काम कीजिए, जीरो से मतलब छोटा सा ही सोचिए, लेकिन धीरे धीरे सोच को बढ़ाते रहिए, बढ़ाते जाइए, तो आपको काम में भी बढ़ोतरी होगा, आप खुद को और भी बेहतर बना सकेंगे धीरे धीरे करके लाइफ में। और जिस काम को आप कर रहे हैं उस काम को भी थोड़ा बड़ा सोच रख करके करें तो और भी बेहतर होगा और, और भी काम वो बढ़ता चला जाएगा। बड़ा सोच कर लक्ष्य बना करके, पूरा क्लियर लक्ष्य बना करके काम कीजिए और समय समय पर जो अपने लक्ष्य बनाए काम कर रहे हैं उस लक्ष्य को जांच पड़ताल भी करते रहे। आपको लगता है कि हाँ अपडेट करना चाहिए, कहीं पे गलती हो रहा है, तो उस लक्ष्य को सुधार करके फिर आगे बढ़ सकते हैं। आगे बढ़ पा रहा हूँ कि नहीं, बेहतर कर पा रहा हूँ कि नहीं, तो उस हिसाब से आप जो भी काम कर रहे हैं उस काम के बारे में मेडिटेशन करते रहिए, महीने दिन, तीन महीने, छः महीने में, साल भर में, और देखते रहिए कि आगे बढ़ रहा है कि नहीं। अगर नहीं बढ़ रहे हैं तो आपने जो लक्ष्य बनाया है उसमें अपडेट करते रहिए बेहतर बनाने के लिए, और उस पर काम करते रहिए पूरा फोकस के साथ। परेशानी दोस्तों आएगा, क्योंकि भगवान परीक्षा लेता रहता है। आप जब भी लक्ष्य बना के आप काम करेंगे तो उस पर बहुत सारा जो है ना रुकावट आएगा, परेशानी आएगा, टेंशन वाली बात आएगा। तो ये जो है ना प्रकृति का नियम है कि जब भी आप कोई काम करते हैं, कोई काम लक्ष्य बना के स्टार्ट करते हैं, उस लक्ष्य पर फोकस करते हैं, तो आपको परेशानी के साथ जो है ना रुकावटें भी आने लगता है। तो इस परेशानी और रुकावट को आपको ही सामना करना है, उसको सामना करते हुए आगे बढ़ना है। आप एक और बात का याद रखिएगा मन में कि किसी के ऊपर डिपेंडेड नहीं रहिएगा, डिपेंड नहीं रहिएगा। एक होता है ना कि दूसरे के ऊपर निर्भर, तो वैसे नहीं, आत्मनिर्भर, यानी कि खुद पे निर्भर होकर के, खुद पर विश्वास करके काम करना है।
और कभी भी किसी पर निर्भर नहीं रहना है। दूसरे पर निर्भर रहेंगे तो फिर आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, फिर नीचे धंसते चले जाएंगे। इसलिए दूसरे पर निर्भर न रह के खुद पर विश्वास करके, खुद आत्मनिर्भर बन करके काम कीजिए और बेहतर होते जाइए। उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये थोड़ा सा मेरा बात आप लोगों को अच्छा लगा होगा, क्योंकि मैं घूमते रहता हूँ, मैं अपने लाइफ के एक्सपीरियंस से भी आपको बताया हूँ और बहुत सारे लोगों से मिलता जुलता भी रहता हूँ फेरी काम करते करते। तो मुझे ऐसा लगा है कि ये बातें मैं अपने व्यूअर्स को बता करके मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा और उनको नॉलेज भी मिलेगा मेरे व्यूअर्स को, इसलिए हमने बताया है। आपको कैसा लगा कमेंट कीजिए, अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं ताकि उनको भी थोड़ा सा नॉलेज मिल सके और अपने काम में वो बेहतर हो सके। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर से एक और किसी और न्यू ब्लॉग्स के साथ। अभी लेता ही bye bye, best of luck.